जिंदगी में सच के साथ हमेशा चलते रहिए तो वक्त आपके साथ अपने आप चलने लगेगा। किसी से भी झूठ बोले लेकिन स्वयं से कभी भी झूठ ना बोले। उस काम को कभी ना छोड़े जिसके बारे में आप हर दिन सोचते हैं। अगर आप जिंदगी में कुछ हासिल करना चाहते हो तो मेहनत से दोस्ती कर लो। गुस्से में कभी गलत मत बोलो, मूड तो ठीक हो ही जाता है पर बोली हुई बातें वापस नहीं आती। किसी का भला करके देखो, हमेशा लाभ में रहोगे। किसी पर दया करके देखो, हमेशा याद में रहोगे। मन की बात कह देने से फैसले हो जाते हैं, मन में रखने से फासले हो जाते हैं। उस ज्ञान का कोई लाभ नहीं जो समाज के हित में ना हो। हमारी समस्या का हल सिर्फ हमारे पास ही है, दूसरों के पास तो हमारी समस्या का सुझाव है। खुशनसीब है वो हाथ जो किसी कभी मुश्किल के वक्त सहारा बन जाए। अगर कुछ गलत हो रहा है तो उससे भागने की बजाय उसे ठीक करे, तभी आगे बढ़ पाएंगे। रिश्तों का गलत इस्तेमाल कभी मत करना, अच्छे लोग जिंदगी में बार बार नहीं आते। जिंदगी में सबसे ज्यादा खुश वही रहता है जो कम साधनों में भी खुश रहता है। मनुष्य को अपने लक्ष्य में कामयाब होने के लिए खुद पर विश्वास होना बहुत जरूरी है। आप में कितनी भी प्रतिभा क्यों न हो, प्रयास और अभ्यास के बिना सब व्यर्थ है। संघर्ष कभी समाप्त नहीं होता, उससे दो दो हाथ हर दिन करना जरूरी है। इंतजार मत कीजिए, सही समय कभी नहीं आता है। जब अपने खफा होने लग जाए तो आप समझ लेना आप सही राह पर हैं। यदि आप सूर्य की तरह चमकना चाहते हैं तो पहले सूर्य की तरह जलना सीखिए। छल करोगे तो छल मिलेगा, आज नहीं तो कल मिलेगा। अगर जियोगे जिंदगी सच्चाई से तो सुकून हर पल मिलेगा। दोस्ती अगर दिल से होती है तो उम्र भर तक निभाई जाती है। माना कि बुरा वक्त बताकर नहीं आता, लेकिन जब भी आता है कुछ ना कुछ सिखाकर जरूर जाता है। अगर आपको कोई काम करने में मजा नहीं आ रहा है, इसका मतलब है कि वो कार्य आपके करने लायक नहीं है। यदि आपका लक्ष्य सही है तो असफलताएं आपको रोकने की बजाय आपको आगे बढ़ने का साहस देंगी। दोस्तों, वीडियो को बनाने में लगी मेहनत का फल हमें लौटाने के लिए इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें।